Hello my dear students, welcome to Taran Sir Classes. और आज आपके लिए लेकर आया हूँ क्लास नाइन्थ की इंग्लिश बुक से इनफैक्ट पोएम नंबर एट और इस पोएम का नाम है on killing a tree by Gieve Patel. और इस वीडियो में मैं डिस्कस करूँगा आपके साथ टू मार्क क्वेश्चंस और साथ में शॉर्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आप इन्हें कह सकते हैं बच्चों। और look at the very first question here, how does a tree grow. ये आपको फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर देना है कि ट्री कैसे ग्रो करता है। तो ये एक सभी को मालूम है एक नेचुरल प्रोसेस होती है, वही प्रोसेस यहाँ पर मेंशन की गई है। A tree grow slowly drawing its nourishment from the soil. उसे सबसे ज़्यादा जो नॉरिशमेंट मिलती है सॉइल से मिलती है। उसके साथ हम कह सकते हैं it sprout out of the earth and with the energy from the sunlight, air and water the branches grow all over and are covered with leaves. तो उसकी जो डालियाँ हैं वो, अ, सब तरफ फैल जाती हैं और साथ में हम कह सकते हैं they are covered with leaves और पत्ते जो हैं आ जाते हैं उन पर। तो ये कुछ एक ऐसे, अ, ऐसी चीज़ें हैं जो एक पेड़ की ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं कि उसे सोइल का भी जो है इम्पो-, चाहिए साथ, और साथ में हवा भी चाहिए, पानी भी चाहिए और सनलाइट भी चाहिए, और तब जो है पेड़, अ, बहुत बड़ा हो जाता है, एक पौधा जो है बहुत बड़ा हो जाता है। क्वेश्चन नंबर टू है एक्सप्लेन कंज्यूमिंग द अर्थ। अब आपको यहाँ बताना है कंज्यूमिंग द अर्थ का मतलब क्या है। तो it means drawing of nourishment by the tree from the earth through its roots which are deep under the earth, यानी अपनी रूट से जो है नॉरिशमेंट लेना जो कि बिल्कुल डीप अंडर द अर्थ होती है। तो ये सभी को मालूम है कि जो ट्री की रूट्स हैं काफ़ी डीप तक जाती हैं। ऐसे ही क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए आप, explain leprous hide. Leprous hide का आपको मतलब बताना है। तो लेप्रस हाइड का मतलब क्या होता है? Discoloured bark of the tree, जैसे पेड़ की जो स्किन होती है उसका कलर डिसकलर हो जाना, थोड़ा चेंज हो जाना। And this metaphorical expression convey करता है एक idea that just as leprosy causes discolouring of the skin of a leper, तो जो बार्क है एक पेड़ की वो भी क्या हो जाती है, अनइवन हो जाती है टेक्सचर के साथ and colour after it has been injured with an axe और ए नाइफ। जब इसको जो है एक नाइफ से या एक एक्स, एक्स क्या होती है जो कुल्हाड़ी होती है उससे कट मारा जाता है, तो इसका जो टेक्सचर है उसका स्किन भी जो है कलर भी वो चेंज हो जाता है। तो बिल्कुल एक ह्यूमन बीइंग वाली प्रोसेस यहाँ पर बताई गई है कि अगर आप, अ, आउटर लेयर को पेड़ की छेड़ते हैं या उसको हार्म करते हैं तो उसका कलर ऑटोमेटिकली चेंज हो ही जाता है। तो इसलिए उसको जो है लेप्रस हाइड यहाँ पर यूज़ किया गया फ्रेज जो है। अब चलते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर के लिए। Can a simple jab of knife kill a tree? क्या एक सिंपल जैब जो है नाइफ की वो एक पेड़ को कट कर सकती है? Why not? A simple jab of knife can certainly not kill a tree. सभी को मालूम है कि एक नाइफ के प्रहार से एक पेड़ कट नहीं हो सकता। It can, uh, merely injure it and cause it, uh, sap to ooze out like a blood. Ooze out का मतलब क्या होता है?
आप कह सकते हैं कम आउट। और सैप क्या होता है? लिक्विड सा होता है, एक पदार्थ जो है जो कि मिक्सर होता है बहुत सारी चीज़ों का। जैसे हमारी बॉडी के अंदर ब्लड होता है वैसे ही जो ट्री की ओवरऑल प्रोसेस होती है उसमें ये वाटरी सब्सटेंस होता है जिसको सैप बोला जाता है और ये ब्लड की तरह बहता है। The real life of a tree comes from its roots, जो इसको प्रोवाइड करती हैं नॉरिशमेंट और साथ में इसको फर्मली जो है पकड़ के रखती हैं, होल्ड करके रखती हैं। अब चलते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव के लिए। What is the role of hacking and chopping in KILLING A TREE? यानी हैकिंग एंड चॉपिंग का रोल बताना है अगर एक पेड़ को बिल्कुल अच्छे से किल करना है तो। Hacking and chopping would the in fact wound the body of a tree causing it great pain. इसको पेन तो देती हैं। They peel the bark of the tree and it appears to be bleeding. जब सैप जो है, यानी मैंने बताया था वाटरी सॉल्यूशन है शुगर सॉल्ट मिनरल्स का जो सर्कुलेट करता है, एक वस्कुलर सिस्टम होता है उसमें। लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि ये जो पेन है ये परमानेंट उसको पेड़ को नहीं मार सकती, ये नो डाउट उसको हार्म कर सकती है, उसको थोड़ा सा पेन दे सकती है, बट it can not और it does not manage to kill the tree. तो ये थोड़ी सी एक अ, अलग बात है, यानी पेड़ को कट करने के लिए आपको स्ट्रॉन्ग जो है उस पर जो है अटैक करना होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, what is the meaning of the anchoring earth और अर्थ केव। अब एंकरिंग अर्थ और अर्थ केव का आपको मतलब बताना है बच्चों यहाँ पर। तो जो एंकरिंग अर्थ है उसका मतलब है earth which gives a grim grip to the tree. देखिए जो पेड़ है उसकी जो स्ट्रेंथ होती है वो उसकी रूट्स में होती है और रूट्स को जो ग्रिप देने वाली होती है वो जगह होती है अर्थ। तो इसलिए अर्थ को एंकरिंग अर्थ बोला गया है और वो उसको जो है गिरने से भी बचाती है। And the tree stands secure, पेड़ जो है सिक्योर रहता है एंड स्टेबल भी रहता है with the support of the earth, यानी अर्थ की सपोर्ट के साथ। और अगर हम बात करें अर्थ केव की, earth cave refers to the depth, uh, under the earth where the root of the tree remains sheltered safely for years, यानी वो काफ़ी सालों तक उसकी जो रूट है वो शेल्टर यानी सहारा लेके रहती है और तब तक वो रहती है जब तक अर्थ उसको पकड़ के रखती है, उसको रूट दे के रखती है। और ये साथ क्या है, it is firmly attach to this point और एक केव लाइक होलो क्रिएट हो जाता है when the root is pulled out. लेकिन आपको बच्चों कुछ बुक्स में ऐसा भी मिलने मिलेगा जैसे कि जो है अर्थ को यानी इसको पार्ट को केव क्यों बोला गया है, क्योंकि जब डेप्थ में जाते हैं थोड़ा सा तो अंदर कुछ नज़र भी नहीं आता और वो बिल्कुल केव की तरह दिखता है, सब कुछ एक गुफा की तरह लगता है, इसलिए भी उसको जो है केव, अर्थ केव बोला गया है। तो यहाँ पर दोनों ही आंसर करेक्ट होंगे अगर आप इसको ऐसे लिखते हैं या अगर आप दूसरे तरीके से लिखते हैं तो दैट इज ऑल्सो राइट। अब चलते हैं बच्चों हम नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। No the root is pulled out. अब देखिए यहाँ पर नो भी बोला गया है और फिर बोला है the root is pulled out. तो why has the poet started this stanza with no? Poet ने इस स्टेंजा को नो से क्यों स्टार्ट किया है?
The poet uses no to emphasize the fact that merely hacking and chopping ये जो है सफिशिएंट नहीं है अगर एक पेड़ को कट करना है अच्छे से तो they can injure it, वो इसको इंजर जरूर कर सकती हैं। They can make it bleed, वो इसको जो है ब्लीडिंग भी इसको दे सकती हैं, जैसे कि इंसान को भी ब्लीडिंग होती है अगर कट लग जाए। एंड कोज द पेन, और इसको दर्द भी दे सकती हैं। But killing a tree requires more ruthlessness and much more effort, लेकिन एक पेड़ को कट करने के लिए आपको और भी ज़्यादा रूड होना पड़ेगा और ज़्यादा से ज़्यादा एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे, तब कहीं जाकर जो है वो पेड़ जो है मरता है या वो मारा जाता है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट के लिए। What is the most sensitive part of the tree and what is it sensitive to and why. अब देखिए आपको पेड़ का सबसे सेंसिटिव पार्ट बताना है क्या होता है और किसको लेकर वो सेंसिटिव होता है और क्यों। और जो रूट कहा गया है कि जो रूट है एक पेड़ की वो सबसे ज़्यादा सेंसिटिव पार्ट होती है। It is sensitive to the heat and vagaries. अब देखिए वगैरीज क्या होती है, अनएक्सपेक्टेड एंड अनएक्सप्लिकेबल चेंज होता है समथिंग में of weather on the open surface of the earth and it is so because, ऐसा क्या रीजन है, it remains hidden safely under the earth. अब देखिए जो रूट्स हैं वो वैसे अर्थ uh, के अंदर छिपी हुई रहती हैं, लेकिन अगर वो बाहर आ जाती हैं रूट्स तो समझिए वो ऑटोमेटिकली जो है ख़राब होनी शुरू हो जाती हैं, उनका एंड होना शुरू हो जाता है। क्वेश्चन 15 देखिए, what message is conveyed in the poem. इस मैसेज यानी इस पोएम के अंदर क्या मैसेज दिया गया है, तो एक जो पोएम है वो मैसेज देती है that human beings have destructive temperament. Human beings का हमेशा जो है एक डिस्ट्रक्टिव टेम्परामेंट रहता है टू नेचर को लेकर, लेकिन जो मदर नेचर है हैज़ रीजनरेटिव पावर्स, उसमें रीजनरेटिव पावर होती हैं and can not be destroyed easily, और उनको जो है आप इजीली डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते। It has the ability to resurrect itself, यानी ये एग्जाम्पल इसलिए लिया गया क्योंकि जब पेड़ को आप अगर uh, अच्छे से रूट्स उसकी नहीं निकालते, अगर उसकी रूट्स अर्थ में रहती हैं तो वहाँ से भी वो अपने आप को फिर से पैदा कर लेता है, उसकी जो डालियाँ आनी शुरू हो जाती हैं, फिर से हरा हो जाता है। इसलिए इसको ऐसा बोला गया कि अर्थ के अंदर ये एबिलिटी होती है अपने आप को रिसरेक्ट करने की। And also the tree teaches us that mere physical assaults can not ruin us, कि हमें फिजिकल असॉल्ट रुइन नहीं कर सकते जब तक हमारी जो रूट हैं, our soul intact रहती है, तो हम जो है फिर से राइज करने की शक्ति रखते हैं, अपनी एबिलिटी हम में होती है। तो बच्चों इन्हीं क्वेश्चंस के साथ, और इनफैक्ट ये कहूँगा इन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ इस वीडियो को यहाँ स्टॉप करूंगा। I hope so these questions will definitely help you. So thank you very much. और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Have a very nice day.